कहुंच गए है काजू की फैक्टि इन में रखा गुए थैले में दिखा देते हैं आपको यह रहा तो इससे क्या मतला तेल निकलता है क्या करते हैं वह रो मट्यल अजय रो काजू हो गए इस अब आर जैसे बोल रहे हैं थे केमिकल पॉलेशन होती है वह क्या होता है नमस्का स्वागत है आपका भारत दर्शन में आज मैं हूं कौनार्क में मेरे पीछे बीच है बीच से अभी आ रहा हूं आगे तो मैं जा रहा हूं आज यहां पे काजू की फैक्टरी है तो यह जो आप पेड़ देख रहे हैं यह मुझे लगता शायद पाइम के पेड़ हैं पर कुछ खाजू लेंगे हम भी मनला पांच किलो दस किलो कि जो अपनी कैपसिती है हमारी जितना हम खा लेंगे अगले कुछ महीनों में घर पर तो वही लेने के लिए भी चलते हैं बाकि सूर्य मंदिर भी यहीं पे है वो भी आपको दिखा देंगे और उसके साथ में बीच आपको देखाएंगे शाम को चलिए अभी फिलाल तो में यहां से दूर है तीन-चार किलो मीटर है तो किसी को या तो लेंगे या देखते हैं आटो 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 आजाएगा तो यहां पर क्या एक पिरदीब भाई है तो कल जब मैं यहां कौनार्क सूर्य मंदे से बीच जा रहा था तो शाम को मैंने लिफ्ट ली थी बाइक पे उन्हीं के साथ वो रुख गए उन्हों से बात हुई उन्होंने बताया गगदोगए उन्होंने ही बताया कि काजू की हो गए यहां भी यहांने पूछा था तो इडली बोले साथ रुपे पले डोसा बोले सौरुपे वो देख के रिट बढ़ा देते हैं उनका तो फिक्स नहीं है रेट लिष्ट भी नहीं है जो मर्जी आया वो बोल देंगे आपको अब मुझे इसलिए पता है कि मैंने कल पर लिष्ट नहीं है रेट लिष्ट नहीं है तो आपको कुछ भी बोल सकते हैं उससे थोड़ा बच्च के रहना है पहले वाला तो इसको बगलवाला यह तरूपती यह तो कलाकार महा कला कार के सब्सक्राइब और इसनर भी मैंने खाया यह बीकृम मतलब वही है उसी लेना है तो ऐसे बोलने लगत क्या मैं हर्वेक्टी के हिसाब से लग लग रख लेते हो करेट वुलन नहीं नहीं हम यह करते हैं बढ़ा के गता कुछ नहीं है वह कलाकारियां है इंची पता है टूरिस्ट पुले से एक बार आज मी आएगा जैसा तुमने उससे खीचा ऐसा सबसे महंगा है भई पूर लगवक 40% मेरा खाने का होता है और साथ वह प्रदी भाई का फाउन आगया उनसे प्रिश्टेंट मैं यह बच्टेंड वाला चौक है ना मंदिर के सामने हितरूपती धावाई मेरा यही कारान है कि मैं जाता हूं फाइंडाइन पर क्योंकि ऐसे ढावों में ना तो इंकी प्लेट साफ हो नहीं खाना एक से गंदा मेलेगा तो यहां तो रैडी पर चले जाओ जहां साफ सफाई से कोई बना रहा है वह क्या डिस्पोजेवल लूज करते कुछे घोते र सब्सक्राइब नहीं खाऊंगा तो गंदी प्लेट रोस तो नहीं चलता है इसलिए हमारे फूर एक्समेंसर ज्यादा है तो बागी चलते हैं अभी शायद आ रहे हैं तो पहुंच गए है काजू की फैक्टी तो अभी उन्होंने पता किया तो भाई खानावाना खाने गए चोटी सी उनकी है के प्लांट है प्रोसेसिंग प्लांट उन्होंने अपना बनाया हुआ है तो यह एक के अंदर है लंबा है पूछे पूरा बदो शेड है यह दिखाई निया आपको अलीजियासी वापने ऊंदर काजु की प्रोसेसिं प्लांट के अंदर तो होता कैसे हाला कि अभी मश्यून चल नहीं है लेकिन फिर भी आपको दिखा देंगे तो यह तो हो गए अजय प्रदी भाई यह रहे जिनके साथ हम आई है तो यह होगे प्रोसेस्ट काजु जो की प्रोसेस किया हुआ है इन में र यह रहा तो इसमें भी वेराइटीज अलग-अलग होती है होने को तो यहां क्या है कि ताजा दो चीज़े होती है एक तो इसका ताजा होना और एक इसका मतलब बोलेंगे कि क्वालिटी अच्छा होना साइज बड़े से इतना फर्क नहीं पड़ता साइज बड़ा-छोटा हमने कई बर देखा न मार्केट में बड़ा साइज है तो महेंगा छोटा है तो सस्ता तो उससे मुझे लगता नहीं कोई विश्वेस फरकाता हूगा क्यों दादा अजी यह यह दादा जिनकी फैक्ट्री है और अब यह हमें बताएंगे एक बड़ा बता दो हमको कैसे नहींलें अड़ कदrá जा होरह आदा आर अच्छ गणिडर मजली अज्बाइगा एक आदर्म करेगा नेकर यह कोला बहुत सब्स्काइq अढ आले खाने भालका नेकंतर शेंट अवे निक्वर्श गई तो उच्वर्श ःत्मों जनुकर गांज़ के जिए बाप से प्रॉ कि यहां पर कटिंग होगा कटिंग मिशने इन से कटिंग हो जाएगा पूरा कटिंग कर देगा छिलका और काजू अलग हो गया अच्छा यह क्या करता है वह बारंग करता है जो तहां माल को ओगो तो एक जो मैंने सोना था बाहर जैसे बोल रहे देखी केमीकल पॉलिशिंग होती है यह क्या होता है वह क्या होता है जो डाल जैसे पॉलिशियोरा ना पॉलिश का मैशिन आका है और इसमें प्रण टोड़ा डलेगा अच्छा तो एक तरदे बिलीचिंग हो गया कि थोड़ा साफ रंग हो जाएगा ठीक है ठीक है पॉलिशी का माली हो नहीं है उनका बाद में गॉरम हो तब हुड़ा करने के मिशिन है तो भई मदब ले लगवग प्रोसेस है कि कच्छा काजू आता है बाद में उसको बॉइलर से मदब से नरम करते हैं फिर वो कचता है यहां पर काटने के बाद छलका कचता है तो चुली दो कजू प्र से अभन है इसमा वो काजू रखे हूं है तो इस्ते क्यामote लगवा की है यह कौसे दिस्तल निकलता है किитgrass यह तो आवन टाइप हो गया मतलब वहां से निकल के यहां ड्राइ किया दे दिया और एक होता जो आप बजार में मिलता ना आपको बिल्कुल सफेद काजु पूरा बड़े साइज का तो जादतर चांसे हैं कि केमिकली प्रोसेस होगा उसके अंदर कुछ ना कुछ केमिकल डा होगा ताकि उसका रंग भी साफ हो और वह आपको देखने में अच्छा लगे चलिए आगे बढ़ते हैं अभी हम थोड़ा बहुत खरीदते हैं फिर आप से मिलेंगे यह रहा हमारा दस किलो का थैला मैंने ले लिए काजु अपने लिए दस किलो रेटिव भाई साब ने व होलसेल का प्राइब है तो उससे कम भी हो सकता है अगर आप डिपेंड करता समय पर कावा आते हैं लेकिन जो क्वालिटी है खाते वक्त आपको पता चल जाती है कि हां यह सही है जो फिलाल यह यह उठाते हैं और यहां से निकलते हैं अपना आगे खराब से मिलेंगे तो वही काजू फेक्ट्री से आ गई हैं हम बस्टेंड पर यहां से आगे बनना है प्रदी बाई के साथ और बहुत बहुत दन्यवाद है इनका कि हम कल रात को ऐसे ही मिले बाइक पर ही यह जा रहे थे मुझे बिठा के ले जाने लगे तो बोले काजू के उपर बात दी त इसको यहां से काजू मंगाना है यह काजू के बारे में कोई आपको इंफॉर्मेशन चाहिए और इनका अपना रेच्ट्राइट भी है तो वहां भी आप आ सकते हैं इनसे बात कर सकते में इनका नंबर दे दोंगा वीडियो में डेस्क्रिप्शन में नूचे तो वहां से देखके आप बात करिये और चलिए फिस मिलते हैं आगे पीज़े भाई दी थेंक्यों सुर्ण